अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्कार। परभणी News Mahanagar में आपके साथ शेख इफ्तिखार। पूना से क्रांतिवीर लहुजी साळवे इनका पूर्णाकृति पुतला परभनी में आज तारीख 25 जुलाई 2024 गुरुवार की रात सुबह 11 बजे परभनी शहर में दाखिल होते ही मातंग समाज की ओर से अन्नाभाऊ साठे यहाँ के पुतले के पास बस स्टैंड पर बड़े पैमाने पर आतिशबाजी करते हुए बड़े ही हर्षोल्लास के साथ अभिवादन किया गया। इस समय लहूजी उस्ताद इनके पुतले का भव्य शहर में रैली निकाली गई। इस समय उनके पुतले को लहूजी नगर इसमें लाकर वहाँ एक अगस्त के रोज़ विधायक राहुल पाटिल इनके हाथों ये संपन्न होने जा रहे पुतले को बिठाया जाएगा और यहाँ उभारा जाएगा। विधायक डॉक्टर राहुल पाटिल इनके खुद के खर्चे से ये पुतले का काम आयोजित किया गया है। ये पुतला पूना के संस्कार स्टूडियो के मशहूर कलाकार मूर्तिकार प्रवीण थोपटे, मंगेश कुरड़कर, एल्डिन फर्नांडिस इनके संकल्प से ये बनाया गया है, उभारा गया है। पूना स्थित तैयार किए गए इस पुतले को परभनी में लाने के लिए पूर्व नगर सेवक पुरभाजी साळवे, कॉमरेड गणपत भिसे, कॉमरेड अशोक उबाड़े, अविनाश मोरे, कॉमरेड प्रकाश बनपट्टे, कॉमरेड विकास गोरे, कॉमरेड आकाश बनपट्टे की टीम ये पुतला लाने के लिए गई हुई थी। बड़े ही हर्षोल्लास और बाजे गाजे के साथ और आतिशबाजी के साथ ये पुतला परभनी शहर से रैली निकालते हुए परभनी के लहुजी नगर इस इलाके में लाया गया। यहाँ एक अगस्त के रोज विधायक राहुल पाटिल इनके हाथों ये संपन्न किया जाएगा। ये पुतला बिठाने के टाइम पे विधायक राहुल पाटिल इन्होंने जो खर्चे से अपना काम किया है उसके खातिर मातंग समुदाय की ओर से उनका आभार व्यक्त किया जा रहा है। इस निकाले गए रैली में माउली साळवे, कॉमरेड गणपत भिसे, विश्वनाथ गवारे, रोहिदास नेटके, उत्तम गोरे, अविनाश मोरे, शिंदे मामा, वामन बारसे, अशोक उबाड़े, ज्ञानेश्वर आदि मातंग समुदाय के युवक नागरिक बड़ी संख्या में मौजूद थे। परभनी शहर का सबसे महत्वपूर्ण माने जाने वाला पुलिस थाना नानलपेठ पुलिस थाना माना जाता है। यहाँ सबसे बड़ा ये पुलिस थाना है। इसका बांधकाम एक डेढ़ साल से चल रहा था। इसके कारण इस नानलपेठ पुलिस थाने को सरफराज नगर पुलिस हेडक्वार्टर के पीछे नानलपेठ पुलिस थाने का स्थानांतरित किया गया था, जिसके वजह से ये कामकाज वहीं चल रहा था। लेकिन अब ये पूरी बिल्डिंग पूरी तरह से तैयार हो गई है। निर्माण हो जाने के कारण अब ये नानलपेठ पुलिस थाना फिर से वही नए जगह पर ही, यानी कि शनिवार बाजार स्थित बनाए गए नए बिल्डिंग में कामकाज शुरू किया गया है। नानलपेठ पुलिस थाने के कर्तव्याध्यक्ष पीआई कामटेवाड़ इन्होंने ये नागरिकों से अपील की है कि नानलपेठ पुलिस थाने के हद में आने वाले सभी तकरार या फिर नानलपेठ पुलिस थाने के हद में आने वाली किसी प्रकार की कोई जानकारी है तो सीधा शनिवार बाजार स्थित नए बिल्डिंग में नानलपेठ पुलिस थाने में आकर संपर्क करें, ऐसी अपील की गई है। इस समय उन्होंने क्या कहा, आइए जानते हैं।
मागील सव्वा वर्षापासून नानलपेठ पोलीस स्टेशनचं बांधकाम सुरू होतं आणि पोलीस स्टेशनचं कामकाज हे दत्तनगर येथे सुरू होतं. पण आता नवीन पोलीस स्टेशनचं बांधकाम पूर्ण झालेलं आहे शनिवार बाजार येथे पूर्वीच्याच ठिकाणी. त्यामुळं कालपासून पोलीस स्टेशनचं कामकाज हे नवीन इमारतीमध्ये सुरुवात झालेली आहे. सर्व नानलपेठ हद्दीमधील जनतेस आव्हान आहे की आता कोणत्याही पोलीस स्टेशनच्या कामकाजासाठी आपण दत्तनगर येथे न जाता शनिवार बाजार येथे यावं आणि आपलं कामकाज करून घ्यावं. धन्यवाद.
आज तारीख 25 जुलाई 2024 गुरुवार के रोज परभणी जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष एवं विधायक सुरेश राव वरपुड़कर इनके नेतृत्व में एक निवेदन दिया गया। निवेदन में कहा है कि महाराष्ट्र में किसानों को फसल ऋण तेलंगाना राज्य की तरह ही माफ किया जाए और फसल बीमा के भुगतान की अवधि 15 दिन के लिए बढ़ा दी जाए। इसके अलावा अन्य विविध मांगों का निवेदन परभणी जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष एवं विधायक सुरेश राव वरपुड़कर इनके नेतृत्व में और कांग्रेस किसान सेल के अध्यक्ष श्रीधर देशमुख इनके और जिला महानगर अध्यक्ष नदीम इनामदार इनके अलावा कांग्रेस के शिष्टमंडल ने जिला अधिकारी को दिए गए निवेदन में कहा है कि महाराष्ट्र सरकार से मांग की गई है कि पिछले एक साल से किसानों की कृषि उपज को सस्ते दाम में बेचना पड़ रहा है। चार हजार से बयालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल सोयाबीन बिक्री करते हुए पैंतीस सौ से चार हजार रुपये प्रति बैग सोयाबीन खरीदी करने की मनोबत आ रही है। उसी तरह डीएपी जैसे खत के मिलावट को लेकर हर जिले से इसकी तकरार आ रही है। उन्नीस जुलाई 2024 से चलते रहे रिमझिम बारिश के कारण और फसल की स्थिति में जो बीमारी फैल रही है और उससे जिससे वहाँ पर कीड़े इस फसल को खा जा रहे हैं और पानी का स्तर भी नीचे तक चला गया है। किसानों को सभी तरफ से अपने मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। महाराष्ट्र के किसान फसल कर्ज के लिए पूरी तरह से माफ किया जाए और फसल कर्ज की माफी को जल्द से जल्द घोषित किया जाए, ऐसा करते हुए किसानों को दिलासा दिया जाए, अन्यथा जल्द ही बड़ा आंदोलन किया जाएगा, ऐसा निवेदन में कहा गया है। निवेदन देते समय विधायक सुरेश राव वरपुड़कर, महानगर जिला अध्यक्ष नदीम इनामदार, इरफानुर रहमान खान, भगवान राव वाघमारे, धोंडीराम चौहान, किसान सेल के अध्यक्ष श्रीधर देशमुख, मनपा के पूर्व स्थायी समिति सभापति गुलमीर खान, प्रवक्ते सुहास पंडित, विनोद कदम, विनय भाटिया, पवन निकम, प्रहलाद अवचार, सुदर्शन कदम, आजम खान और अन्य पदाधिकारी बड़ी संख्या में मौजूद थे।
Under water tunnel, fish aquarium और मेला, भारत का सबसे बड़ा कार्निवल। कई मछलियों को नजदीक से देखने का सुनहरा मौका। पूरे फैमिली के साथ आइए और खिलौने का मजा उठाइए। फिश एक्वेरियम को नजदीक से देखिए। मछलियों की कई वैरायटियां, बड़े से बड़े और छोटी से छोटी मछलियां।
ठिकाण नूतन ग्राउंड, दरगाह रोड, परभणी।
पुरानी बीमारियों की शर्तिया इलाज, घुटने के दर्द, शुगर, बवासीर, गुर्दे की पथरी, सफेद दाग, हार्ट अटैक, अस्थमा, एलर्जी दाग, कोढ़ की बीमारी, गाठियों से पीड़ित, अन्य बीमारियों से परेशान हो तो तुरंत संपर्क करें। डॉक्टर गोविंद कामटे, आयुर्वेदिक विद्या विशारद, बालाजी आयुर्वेदिक प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र, शाखा नंबर तीन, पुराना पेड़गांव रोड, पोस्ट ऑफिस के करीब, स्वामी फोटो स्टूडियो के बाजू। समय सुबह नौ बजे से दोपहर दो बजे तक, शाम पाँच बजे से रात नौ बजे तक। Mobile number nine nine two one six nine one zero zero eight.
डॉक्टर की लापरवाही से हुई युवक की मौत, परिजनों का आरोप। ग्रामीण अस्पताल में परिजनों का समंजस। जिंतूर शहर के हुतात्मा स्मारक इलाके में एक 26 वर्षीय युवक का डॉक्टर के लापरवाही के कारण मौत हो जाने का इल्जाम लगाते हुए परिजनों ने ग्रामीण अस्पताल के डॉक्टर और निजी अस्पताल के डॉक्टर पर अपराध दाखिल करने को लेकर ग्रामीण अस्पताल में शव रखकर हंगामा किया। इस समय पुलिस ने अकस्मात मौत की नोंद करते हुए समिति का अहवाल आने तक अहवाल के तहत अपराध दाखिल किया जाएगा, ऐसा बताया है। ये घटना आज 25 जुलाई 2024 गुरुवार के रोज हुई है। इस बारे में अधिक जानकारी यह है कि जिंतूर शहर के हुतात्मा स्मारक इलाके में रहने वाले युवक राजरत्न कैलाश वाकड़े, उम्र 26 साल, ये पिछले दो दिनों से उसे बुखार आने के कारण शहर के ग्रामीण अस्पताल में इलाज के लिए दाखिल किया गया था। इसी दौरान ग्रामीण अस्पताल के डॉक्टर ने उसका इलाज शुरू किया, कर दिया, लेकिन युवक का बुखार ज्यादा थम ना सक रहा था, इसलिए निजी अस्पताल में ले जाने की सलाह दी गई। इसी दौरान उसे आगे के इलाज के लिए परभनी ले जाने को भी कहा गया, जहां एम्बुलेंस से ले जाते समय रास्ते में युवक की मौत हो गई। रात करीब 11 बजे एक निजी अस्पताल के सामने हंगामा किया और निजी अस्पताल के डॉक्टर और ग्रामीण अस्पताल के डॉक्टर पर अपराध दाखिल करने की मांग की। इस समय बड़े पैमाने पर भीड़ जमा हो गई। दरमियान दोनों डॉक्टरों पर समिति का अहवाल आने के तहत अपराध दाखिल किया जाएगा, ऐसा बताया गया है। इस समय जिंतूर पुलिस थाने के पीआई बुद्धिराज सुकाड़े, इन्होंने शहर का किसी प्रकार का माहौल खराब ना हो और किसी प्रकार का तनाव ना निर्माण ना हो, इसलिए बड़ा और सख्त बंदोबस्त इस समय रखा। सरकार छात्रों को शिक्षा के लिए बड़ी रकम खर्च कर रही है, लेकिन दूसरी ओर गांव की सुविधाओं की अनदेखी की जा रही है। जिंतूर तालुके के फुलवाड़ी गांव के पास पुल चालू न होने के कारण हर साल छात्रों को अपनी जान जोखिम में डालनी पड़ती है। इस ओर ना तो प्रशासन का ध्यान है और ना ही राजनीतिक दलों के फुर्सत है। इससे ग्रामीण नाराजगी जता रहे हैं। अड़गांव इटोली फुलवाड़ी ये एक छोटा सा कस्बा गांव है, जिसकी आबादी तकरीबन करीब 500 से अधिक है। इस स्थान पर मुख्य सड़क से गांव तक जाने के लिए तत्कालीन सांसद गणेश राव दुधगांवकर की निधि से सड़क बनाई गई थी। इसके बाद ठक्कर बप्पा योजना से सात लाख रुपए की लागत से इस सड़क का निर्माण किया गया, लेकिन गांव और पार्टी के जोड़ने वाला पुल का सवाल अभी तक भी लटका हुआ है। पुल की लागत अधिक और मतदाताओं की संख्या कम होने के कारण राजनीतिक नेतृत्व ने इस ओर ध्यान नहीं दिया है। इस गांव में पहली से लेकर तो बारहवीं कक्षा तक पढ़ने वाले छात्रा कम से कम सौ से ज्यादा है। इतनी बड़ी संख्या होने के बावजूद ये छात्राएं अपने शिक्षा तालीम हासिल करने के लिए विविध क्षेत्रों से यहाँ पर आवाजाही कर रहे हैं। स्कूल में शिक्षा लेने के लिए जाने वाले छात्राओं में आश्रम स्कूल में भी और गड़त गवान और उसी तरह से छात्राएं अड़गांव बाजार से जाते हुए नजर आते हैं। बरसात के दिनों में इन छात्र विद्यार्थियों की असल में मायनों में अपनी जान जोखिम में डालनी पड़ती है, लेकिन प्रशासन को इस ओर ध्यान नहीं दे रहा है और ना ही राजनीतिक इस ओर ध्यान दे रहे हैं। इस क्षेत्र में बारिश हो जाती है तो यहाँ पर नदी का माहौल आ जाता है और सैलाब का माहौल बन जाता है। इसकी वजह से छात्राओं को गड़त गवान या फिर अड़गांव में ही अपना मुकाम करना पड़ता है। तो किसान मजदूरों को भी अपने अपने इस पानी को गांव में से उतरने के लिए गांव में नहीं जा सकते, उन्हें भी कहीं अपने जगहों पर मदद करने के लिए रुक जाना पड़ता है। इसलिए पालक को अपने मदद करने के लिए यहाँ पर बड़े पैमाने पर कतारों पे की कसरत करना पड़ रही है। प्रशासन ने इस ओर ध्यान देते हुए यहाँ पर पुल मंजूर करे, ऐसी मांग यहाँ के छात्राओं के साथ इस इलाके के नागरिक और आजू बाजू के गांव वाले मांग कर रहे हैं।
खूबसूरती का राज डॉक्टर हाशमी के पास। बालों का झड़ना, चेहरे के दाग व धब्बे, दीगर समस्याओं का इलाज हमारे पास। हमारे अपने बनाए हुए प्रोडक्ट्स 100% नेचुरल, कुदरती तौर पर इलाज बगैर किसी साइड इफेक्ट के साथ। पूरी तरह से कुदरती व खालिस प्रोडक्ट्स आपके सामने बनाए जाएंगे। हमारे खुद के बनाए हुए प्रोडक्ट शिकाकाई, रीठा, आंवला, मेथी, गुड़हल के फूल, भिंगराज, एलोवेरा के जरिए हर्बल ऑयल व हर्बल शैम्पू। बालों का झड़ना व डैंड्रफ को खत्म करने के साथ सर की खुजली को खत्म करे। पतले बालों का इलाज फायदेमंद है। साथ ही बालों को लंबा, घना और खूबसूरत बनाए। चेहरे के दाग धब्बे, कील मुहासे, रूखी त्वचा व चेहरे की झुर्रियां खत्म करे। साथ ही चेहरे को खूबसूरत बनाता है। खूबसूरती का राज डॉक्टर हाशमी के पास। हमारे पास ऑयल मशीन है जिससे हम आपके लाए गए खोपरा, कलौंजी, बादाम व अन्य सामग्री का तेल निकाल कर देंगे आपके सामने। एड्रेस डॉक्टर हाशमी मिनाज, खान साहब बिल्डिंग के पीछे, दरगाह रोड, परभनी। Eight four two one five two two nine four seven, eight six six nine one three one three zero four. मिलने का समय सुबह नौ बजे से दोपहर दो बजे तक और शाम पाँच बजे से रात नौ बजे तक।
परभनी जिला प्रशासन की ओर से प्रशंसा पत्र लोकसभा आम चुनाव 2024 में सत्रहवीं परभनी लोकसभा की जिम्मेदारियों को बहुत ही सक्षमता के और उल्लेखनीय ढंग से कार्य करते हैं। ऐसे अधिकारी कर्मचारियों को राष्ट्रीय कार्य में सक्रिय रूप से भाग लिया है, उन्होंने जिम्मेदारी उत्कृष्ट तरीके से निभाई है। उसी को देखते हुए जिला प्रशासन की ओर से 23 जुलाई 2024 को आयोजित कार्य गौरव सोलह में सम्माननीय जिला कलेक्टर रघुनाथ जी गावड़े इन और यहाँ के कर्तव्य अध्यक्ष एसपी रविंद्र सिंह परदेसी इनके द्वारा फोटोग्राफर उत्तम कामड़े बोरसुरिकर इन्हें प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया गया। इस समय अपर जिला अधिकारी doctor Pratap ji Kale, additional SP Yashwant ji Kale, चुनाव विभाग के उप जिला कलेक्टर जनार्दन विधाते, निवासी उप जिलाधिकारी श्रीमती अनुराधा ढालकरी मैडम, उपविभागीय अधिकारी परभणी दत्तू शेवाळे, उपविभागीय अधिकारी गंगाखेड़ जीवराज जी ढापकर, उपविभागीय अधिकारी सेलू शैलेश जी लोहावटी, विभागीय अधिकारी जिंतूर संगीता सानप मैडम, इन प्रमुख मान्यवरों के उपस्थिति में उन्हें यह सम्मान पत्र दिया गया। महाराष्ट्र बिल्डिंग एवं अन्य बांधकाम कामगार मंडल की ओर से निर्माण श्रमिकों को घरेलू सामान वितरित किया गया। की समस्याओं को हल करने के लिए चौबीसों घंटे काम करने वाले निर्माण श्रमिक अपने जान हथेली पर रखकर काम कर रहे हैं। ऐसे श्रमिकों के जीवन के लिए उपयोगी सामग्री मिले, इस भावना से महाराष्ट्र बिल्डिंग एवं कंस्ट्रक्शन वेलफेयर मंडल की ओर से यह योजना शुरू की गई है। इस योजना के अनुसार पूर्णा तालुके के तीन सौ बासठ श्रमिकों को घरेलू सामग्री वितरित की गई। पूर्णा शहर के राजाराम बापू सभागार में ये भव्य दिव्य ऐसा कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसमें मित्र मंडल के तहसील अध्यक्ष गणेश कदम, प्रभारी सुभाष देसाई, कृषि उत्पन्न बाजार समिति के संचालक गीताराम देसाई, सरपंच उत्तमराव डोने, तो युवा तालुका अध्यक्ष मारुति मोहिते, ऋषिकेश सकनूर, नाना औरगंड, प्रशांत कापसे, बलिराम कदम, मोतीराम मोहिते, महागावकर, इस्माइल शेख, दत्तराव पौड़, असलम पठान, नारायण मोरे, विश्वनाथ होळकर, बालाजी काळबांडे, रत्नाकर सूर्यवंशी, इनके अलावा शहर के प्रतिष्ठित व्यापारी, उसी के साथ इस्तेमाल किए जाने वाली लाभार्थी, हितग्राही माताएं और भाई बड़ी संख्या में इस समय मौजूद थे। राष्ट्रजन फाउंडेशन परभनी इनकी ओर से हिंदवी स्वराज्य के मुख्य संकल्पक श्रीमंत राजे लखुजी राव जाधव इनके तीन सौ पचानवे स्मृति दिन के अवसर पर अभिवादन करते हुए वृक्ष बेल के पौधे लगाए गए और इस बेल के झाड़ को लखुजी राजे ऐसा नाम देकर उसका यहाँ आज तारीख 25 जुलाई 2024 के रोज सत्य महादेव मंदिर भाग्य लक्ष्मी नगर बसमत रोड स्थित वृक्षारोपण संगोपन किया गया है। मैं आयुर्वेदिक विद्या विशारद डॉक्टर गोविंद कामटे, बाला साहेब माने, नितिन जाधव गोगलगांवकर आदि इस समय मौजूद थे।
परभनी शहर में पहली बार under water tunnel fish aquarium और मेला, ठिकान नूतन ग्राउंड, दरगाह रोड, परभनी। भारत का सबसे बड़ा कार्निवल 18 जुलाई से हमारे परभनी शहर में। कई मछलियों को नजदीक से देखने का सुनहरा मौका। पूरे फैमिली के साथ आइए, खिलौनों का मजा उठाइए और फिश एक्वेरियम को नजदीक से देखिए। मछलियों की कई वैरायटियां, बड़े से बड़े और छोटी से छोटी मछलियां। आइए पूरे फैमिली के साथ आइए। फिश एक्वेरियम अनेक खिलौने और खवैयों के लिए आनंद नगरी। एक बार अवश्य पधारिए। ठिकान नूतन ग्राउंड, दरगाह रोड, परभनी।
देसी जड़ी बूटियों से इलाज का एकमात्र केंद्र हकीम मौलाना उबैदुर रहमानी मिसबाही इनका नूरी शिफा खाना। हर स्टेज का कैंसर, किडनी की खराबी, लीवर की खराबी, हर तरह का शुगर, बालों की हर तरह की समस्या, पीत व किडनी की पथरी, बवासीर, हर्निया, अपेंडिक्स, बीपी की कमी व ज्यादती, पीलिया, हर तरह का चर्म रोग, हर तरह का पेट रोग, सफेद दाग, साटिका, uric acid, heart depression, ulcer, नाक, कान, गले की बीमारी, आँख की हर तरह की समस्या, टॉन्सिल, हर तरह का न्यूरो रोग, मिर्गी, खून की कमी, हर तरह का ट्यूमर आदि का इलाज सफलतापूर्वक किया जाता है। पता बलरामपुर चौराहा से चौक रोड, बैरागी कॉलोनी, तुलसीपुर, जनपद बलरामपुर, यूपी। तुलसीपुर में मिलने का समय सुबह 11 बजे से 6 बजे तक हर माह की एक तारीख से 20 तारीख तक रहेगा। परभनी में मिलने का समय सुबह 10 बजे से रात 10 बजे तक हर महीने के आखिरी हफ्ता तेईस तारीख से 30 तारीख तक रहेगा। परभनी का पता दरगाह रोड, आजम चौक से आगे तवक्कल मेडिकल के करीब, परभनी, महाराष्ट्र। अधिक जानकारी के लिए मोबाइल पर संपर्क करें। Mobile number nine seven nine three zero four one nine three six nine one seven double five four six two five nine.
भटके विमुक्त आदिवासी संयोजन समिति महाराष्ट्र राज्य की ओर से आज तारीख 25 जुलाई 2024 गुरुवार के रोज दोपहर साढ़े बारह बजे से लेकर दोपहर चार बजे के दरमियान परभनी शहर के अतिथि सभागृह में महत्वपूर्ण बैठक संपन्न हुई। भटके विमुक्त आदिवासी भाइयों के लिए होने वाले कई पिछले पचहत्तर सालों से प्रश्न निर्माण हो रहे हैं। भटके विमुक्त आदिवासी भा-, भाइयों के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, नागरिकत्व का और उसी सबूतों के लिए घरकुल का प्रश्न, राजकीय सामाजिक प्रतिनिधित्व और भटके विमुक्त आदिवासी विकास के लिए अलग से बजट आदि प्रश्नों को लेकर विचार मंथन किया गया। समूचे महाराष्ट्र में हर जगह, हर जिले में स्थानिक स्तर पर बैठक आयोजित की जा रही है। उसी के तहत आज ये 25 जुलाई के रोज अतिथि होटल सभागृह में एक महत्वपूर्ण बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में एडवोकेट डॉक्टर अरुण जाधव, मुमताज शेख, शरद बाराते, बिस्मिल्लाह खान, सैयद मस्तान भी, डॉक्टर धर्मराज चौहान, राजेश धोंडे, गंगाताई सोनकांबळे आदि के साथ संगठन के पदाधिकारी इस समय बड़ी संख्या में मौजूद थे। परभनी के शिवाजी कॉलेज के सभागार में तारीख 28 जुलाई 2024 रविवार के रोज सुबह साढ़े दस बजे कुमारी वैष्णवी कापरे इनका भरतनाट्यम अरंगेत्रम ये नृत्य कार्यक्रम आयोजित किया गया है। भरतनाट्यम में अरंगेत्रम कार्यक्रम पिछले सात वर्षों में गुरु द्वारा सिखाए गए ज्ञान और अगले चरण के लिए गुरु की इच्छाओं की प्रस्तुति है। इसका अर्थ यह है कि भरतनाट्यम के आगे व्यवसायिक प्रदर्शन के लिए गुरु की अनुमति, इसके लिए गुरु द्वारा शिष्य की गहन जांच की जाती है और उसके बाद ही इस कार्यक्रम के लिए अनुमति दी जाती है। कुल मिलाकर गुरु को इस कार्यक्रम द्वारा कृतज्ञता समारोह रखा जाता है। श्रीमती वैष्णवी कापरे की गुरु श्रीमती रत्ना रत्नाळीकर कुर्डुरकर पुनः इनके मार्गदर्शन में प्रस्तुत किया जाएगा। इस अवसर पर प्रमुख अतिथि के रूप में डॉक्टर गिरीश वेलनकर, योग संयोजक पुणे, निमंत्रक के रूप में दुर्गेश कुलकर्णी, वरिष्ठ आर्किटेक्ट पुणे, रूपाली लवेकर, संगीत विशारद, सौमित्र धारासुरकर, फिल्म एडिटर पुणे आदि मान्यगण इस समय उपस्थित रहेंगे। समन्वय समिति के अनुरोध किया है कि सभी लोग इस कार्यक्रम में शामिल होकर शुभकामनाएं दें। हमारी न्यूज़ आपको किस तरह पसंद आई है इसके बारे में लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। सब्सक्राइब अब तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी ली हुई खबर सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.